दिल्ली में पोल्यूशन ने तोड़ा रिकॉर्ड। ऐसे में अपनी Family को काम पर तो भेजना ही है, बच्चों को स्कूल भी भेजना है और बच्चे बीमार भी बहुत जल्दी होकर आते हैं स्कूल से, तो ऐसे में उनको रोज़ immunity booster ड्रिंक दीजिए, Family को दीजिए ताकि आपकी Family स्वस्थ रहे, हेल्दी रहे, इतने पोल्यूशन में भी बाहर जाकर काम कर सके। तो रोज़ ये ड्रिंक उन्हें दें एक बार। और एक एक चीज़ के मैं इसके फ़ायदे आपको बताऊंगी, जो भी हम इस ड्रिंक में डालेंगे हर एक चीज़ का आपको फ़ायदा मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैं खुद अपनी Family को तीन साल से ये हर सर्दी पिलाती हूँ और काफ़ी असरदार ड्रिंक मुझे बच्चों को देखने मिली। बच्चे पी लें, उसके लिए आपको टिप्स भी दूंगी मैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की रेसिपी कैसे बनाते हैं।
तो इस ड्रिंक में सबसे पहले हम डालेंगे पालक, जो कि हाइड्रेशन को बूस्ट करता है, कार्ब कार्ब कार्ब्स बहुत ज़्यादा होते हैं, आयरन रिच होता है, एनीमिया से बचाता है, आपको immunity system को स्ट्रॉन्ग करता है, आइज़ को और बोन्स को हेल्दी रखता है और वेट लॉस करने में बहुत हेल्थ हेल्पफुल होता है। तो पालक आप रोज़ अपनी डाइट में शामिल करिए, इसमें फाइबर रिच है और काफ़ी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और नेक्स्ट हमारा इसमें हम डालेंगे गाजर। तो गाजर जो है फाइबर रिच है, कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, कैं, कैंसर के रिस्क को रिड्यूस करता है, vitamin A, calcium, vitamin K से भरपूर होता है, फाइबर रिच होता है। वेट लॉस में आप अगर वेट लॉस करना चाह रहे हैं तो पूरी सर्दी इस ड्रिंक को एक बार लीजिए। अब हम इसमें डालेंगे बीटरूट। तो एक बीटरूट मैंने इसमें डाला है जो कि आपकी बीपी, लो बीपी की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, हार्ट प्रॉब्लम को इम्प्रूव करता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, कैंसर से प्रिवेंट करता है, potassium, mineral, fibre rich, iron rich, vitamin C, potassium सब कुछ होता है। ब्रोकली, ब्रोकली भी एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हेल्थ को इम्प्रूव करता है, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, फाइबर रिच होता है, काफ़ी काफ़ी फाइबर रिच होता है। जिसको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है वो अपनी डाइट में ब्रोकली और गाजर को जो ज़रूर शामिल करें। Calcium, iron, potassium, phosphorus, zinc से भरपूर होता है ब्रोकली। तो ब्रोकली सर्दियों में रोज़ खाएं, पॉल्यूशन से बहुत हेल्प मिलेगी आपको। फिर हम इसमें डालेंगे दो कली लहसुन की। तो लहसुन की कली भी आप डालिए ताकि आपके टेस्ट को इम्प्रूव करेगा। लहसुन आपको सर्दियों में गर्म आहट देगा। और ज़्यादा लहसुन नहीं डालेंगे, मात्र एक से दो कली ही लहसुन डालेंगे। अदरक, अदरक का टुकड़ा लगभग आधा इंच अदरक का टुकड़ा मैंने डाला है। टमाटर डाल लेंगे चार से पाँच। तो मैंने यहाँ पे चार लोगों के लिए बना रही हूँ मैं, तो मैंने मीडियम साइज़ के, छोटे साइज़ के चार टमाटर आप डाल लीजिए। मैं चार टमाटर मैंने डाल लिए हैं इसमें। और टमाटर भी अपने आप में बहुत हेल्दी होता है। तेज पत्ता, इसमें हम जो मसाले डालेंगे खड़े मसाले, वो हर एक मसाला अपने आप में बहुत फ़ायदेमंद है। दालचीनी जब भी पोल्यूशन होता है दिल्ली में या सर्दी जुकाम होता है, दालचीनी आप डेली डाइट में शामिल करें और फ़ायदे आप खुद देखेंगे। साथ में हम डालेंगे काली मिर्च, तो चार से पाँच काली मिर्च के टुकड़े मैंने इसमें डाले हैं, तो इतना ही हम इसमें डालेंगे। अगर आपके पास ये खड़े मसाले नहीं है तो पिसी हुई दालचीनी का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर भी आप डाल सकते हैं। इसमें मैं डालूंगी एक से दो लौंग आप डाल लीजिए। ये सब आपको सर्दियों में गर्माहट देंगे, साथ ही साथ फाइबर रिच हैं तो आपको आपकी डाइट में एक बहुत बैलेंस डाइट कंट्रोल कर देंगे आपको। इसमें मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। मैं चार मेंबर्स के लिए बना रही हूँ तो मैंने दो ग्लास पानी डाला है और दो ग्लास पानी डालने के बाद ये काफ़ी थिक बनेगा सूप हमारा। आप चाहें तो थोड़ा पतला बनाना चाहते हैं तो पानी की क्वांटिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। विसिल लेंगे हम, दो सीटी ले लेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो हमने इसमें जितनी भी सब्जियां डाली हैं वो सारी की सारी ना बहुत फ़ायदेमंद हैं। पूरी सर्दियां आप बच्चों को डॉक्टर से दूर रख सकते हैं, Family को आ, सर्दी जुकाम खांसी से बता बचा सकते हैं, पोल्यूशन से बचा सकते हैं। तो देखिए दो विसिल लेने के बाद सब्जियां हमारी कितनी अच्छे से गल चुकी हैं। आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद की और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं और इसे हम ठंडा हो जाने देंगे। बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया मैंने, अब ठंडा हो जाने देंगे। ठंडा हो जाने के बाद इसमें जार में डालकर मैं इसे एक स्मूदी बना लूँगी इसकी। तो देख सकते हैं आप अभी ये पतली है बट हम इसे पकाएंगे और ये कितनी बढ़िया टेस्ट इसका बहुत औसम आएगा। अगर बच्चे नहीं पीते हैं आपके तो मैं आपको बहुत सारे टिप्स दूंगी वीडियो के एंड में। आप कमेंट में मेरे से पूछिएगा, मैं कमेंट में आपको डिफरेंट डिफरेंट टिप्स दूंगी। वीडियो के एंड में तो मैं आपको सिर्फ दो ही टिप दूंगी। तो इसको मैं स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेती हूँ ताकि इसमें जो भी हमारे छिलके हैं टमाटर के और मोटे मोटे इंग्रेडिएंट्स हैं जो भी, वो निकल जाएंगे। देखिए आप, तो ये टमाटर के छिलके और जो भी हमारे गाजर वाजर के मोटे मोटे पार्ट्स हैं इसको हम स्ट्रेनर से छान के अलग कर देंगे। और अब हमें इसे पका लेना है। इसे हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, लगभग एक बॉईल आने तक आपने इसे बस बॉईल आने तक आपने इसे पकाना है। तो सर्दियों में मैं डेली अपने बच्चों को, Family को ये आ, सूप देती ही देती हूँ इवनिंग में। इससे होता क्या है ना, खाना भी आप नाइट में कम खा सकते हैं और अगर वेट लॉस कर रहे हैं। इसमें मैंने काला नमक डाला है आधा स्पून और आधा स्पून डाला है वाइट नमक। और वेट लॉस के साथ साथ है ना, अगर ये पॉल्यूशन में आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आप रोज़ नहीं बनाना चाहते हैं, Family रोज़ पीने से मना करती है, तो आप एक दिन छोड़ एक दिन बना के दे सकते हैं। वैसे इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है, आप पीने के हैबिट हैबिचुअल हो जाएंगे इसे। तो बहुत टेस्टी, बहुत हेल्दी ड्रिंक है, ज़रूर अपने Family को दीजिए। पोल्यूशन से तो बचाना ही है Family को। आप देख रहे हैं न्यूज़ में डेली दिखाते हैं कि कितना हार्मफुल है ये पोल्यूशन हमारी हेल्थ के लिए। मुझे तो बहुत डर लगता है, बच्चों को स्कूल भेजती हूँ, ऑफिस जाते हैं हस्बैंड, तो भी डर तो लगता ही है, लेकिन बच्चों को immunity booster ड्रिंक तो देना ही देना है। तो इसको मैंने ग्लास में लगभग जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब हम दीजिए। तो हल्का गर्म आप बच्चों को पिलाइए, डेली पिलाइए, आप खुद देखेंगे कि उनकी इम्यूनिटी कितनी डे बाय डे इम्प्रूव हो रही है। अगर बच्चे नहीं पीते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, soup स्टिक डाल सकते हैं या ब्रेड के कुछ पीसेस को इस तरीके से क्रंची कर लीजिए, तवे पर क्रिस्पी कर लीजिए और वो डाल दीजिए। साथ ही साथ इसमें आप बॉईल कॉर्न जो होता है, कॉर्न के दाने, उनको बॉईल करके डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा, ये काफ़ी थिक हो जाएगा और बच्चे स्पून की हेल्प से इसे खा सकते हैं आसानी से। अब इसके अलावा ब्रेड और कॉर्न के अलावा भी मेरे पास बहुत सारे टिप हैं। अगर आपको जानना है कि बच्चों को कैसे दें तो कमेंट में पूछिए, मैं आंसर दूंगी आपको।